नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है अच्छे ही होंगे। आज जो टॉपिक मैं डिस्कस करने जा रहा हूं वह कोई लॉ का टॉपिक नहीं है, वह एक समस्या है जिससे आए दिन वह क्लाइंट जूझता है जिसे बेल अतिशीघ्र लेना होता है, और हमारे ऐसे एडवोकेट भी जूझते हैं जिनसे हमेशा एक ही प्रश्न पूछा जाता है, सर हम लोगों का बेल कितना दिन में टकरा जाएगा। तो आज चलिए हम समझते हैं कि आखिर बेल टकराने में कितना टाइम लगता है हाई कोर्ट में। टकराने मीन्स कब तक फाइल जो आपका लिस्ट पे आएगा और कब वह उस पर डिस्कशन होगा। तो यह जो डिस्कशन है या यह जो टॉपिक है जिसका मैंने नाम रखा है बेल फाइल होने के कितने दिन बाद डेट मिलेगा, तो यह मैं अपने हाई कोर्ट के कॉन्टेक्स्ट में दे रहा हूँ, क्योंकि जो बेल का पाइलअप है वो हर हाई कोर्ट का अलग अलग है। जहाँ पॉपुलेशन ज़्यादा होगा वहाँ पाइलअप भी ज़्यादा होगा, जहाँ क्राइम ज़्यादा होंगे वहाँ पाइलअप ज़्यादा होगा। तो इसलिए आप अदर स्टेट से मेरे स्टेट यानी पटना हाई कोर्ट का कंपेयर ना करें और अपने हाई कोर्ट का जो एक मोटा मोटी जो टाइम लगता है वो मैं डिस्कस कर रहा हूँ कि मोर द लेस इतना लगना ही लगना है। इसके बाद जो है और टाइम यदि लग रहा है तो क्यों लगता है, इसको जेहन में रखें, उसी अनुसार प्रेशर बनाएं। क्योंकि आप प्रेशर बनाएंगे, एडवोकेट साहब की मजबूरी होगी, उन्हें झूठ बोलना पड़ेगा और बोलते भी हैं। और आप बोलते हैं हम फंस गए, वकील साहब झूठ बोलते हैं, बोलते नहीं हैं, कई लोग फोर्स करते हैं बोलने के लिए। तो चलिए समझते हैं, यदि आपका बेल आज आपका बेल खारिज होता है लोअर कोर्ट से और आप मूव करते हैं हाई कोर्ट के लिए, तो पहला क्वेश्चन होता है कि एडवोकेट साहब को चुनना या किसे हम अपने केस के लिए इंगेज करें। चलिए एक्स वाई जेड जिसे भी आप इंगेज करना चाहें, आपने उन्हें इंगेज किया, तो उसके बाद की क्या-क्या प्रक्रिया होती है एक लेमन कॉन्सेप्ट में मैं समझाता हूं आपको। आप एडवोकेट अपॉइंट किए, एडवोकेट साहब सबसे पहले क्या करेंगे, प्रिपरेशन ऑफ ड्राफ्ट, जो आपका ड्राफ्ट बनेगा, फाइल बनेगा, उसको प्रिपरेशन किया जाएगा। उसको प्रिपरेशन में क्या क्या जरूरत होता है, एफ आई आर को रीड करना होगा माइन्यूटली। यदि आपका पास डायरी है, किसी भी सोर्स से आपने उपलब्ध कराया है, तो डायरी जो इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है बेल के लिए, उसके बारीकी को पढ़ना पड़ता है। जितने अच्छे से डायरी को पढ़ा जाएगा, ड्राफ्ट उतना अच्छा ड्राफ्ट तैयार होगा। तो कम से कम ड्राफ्ट तैयार करने में दो से तीन दिन लगता है। हाँ, कॉपी पेस्ट होगा तो रात भर में भी तैयार हो जाएगा। तो डिसाइड करना है आपको कि आप क्या करवाना चाहते हैं, ठीक है। दूसरा, ओथ कमिश्नर के पास और ऑनलाइन फाइलिंग। आज ड्राफ्ट आपका रेडी हुआ तो कल जो है वो हम लोग मुंशी को प्रोवाइड करते हैं कि भाई इसको ओथ कमिश्नर के सारा प्रोसीडिंग फॉलो अप करके आप मुझे शाम तक दे दें। तो मान के चलिए शाम तक वो देते हैं और शाम में क्या होगा, उसको स्कैन किया जाएगा पूरा फाइल को, उसका एक पीडीएफ कन्वर्ट तैयार किया जाएगा और उसका ऑनलाइन फाइलिंग होती है। मान लीजिए आपका बहुत ज़्यादा प्रेशर था वकील साहब पे और उनके पास टाइम ना चाहते हुए भी वो टाइम देते हैं, लेट नाइट तक वो ऑनलाइन फाइल भी कर देते हैं। तो एक दिन इसमें लगेगा, पूरा दिन में ओथ कमिश्नर का प्रोसीडिंग में और जो भी मैनुअली होता है उसके बाद ऑनलाइन फाइल हो गया, आपको एक दिन लग गया, ठीक है। अब आइए तीसरा स्टेज, एप्लीकेशन एक्सेप्टेंस। जैसे ही ऑनलाइन फाइलिंग होगी आपका जो है ई फाइलिंग नंबर मिलता है, उस वो नंबर मिलने के बाद ये जो आपका जो स्टेज होता है वो दिखाता है एक्सेप्टेंस मोड में, यानी ऑनलाइन फाइल होने के बाद आपका एक्सेप्टेंस मोड होता है। जब तक कि वो एक्सेप्ट नहीं होगा तब तक आप हार्ड कॉपी सर्व नहीं कर सकते हैं। जब आप ओथ कमिश्नर को देते हैं उस समय एक हार्ड कॉपी जमा हो जाता है फाइलिंग सेक्शन में, ठीक है। तो अब यहाँ हुआ कि एप्लीकेशन को एक्सेप्टेंस होगा। यदि ऑनलाइन फाइलिंग में मेजर कोई इश्यू आया, यदि आप कोई कुछ मेजर पोर्शन ही आपका स्कैन नहीं हो पाया या पेज मिसिंग है या विजिबल नहीं है, तो हो सकता है कि मेजर प्रॉब्लम है तो वो एक्सेप्टेंस नहीं आएगा, आपको मैसेज आएगा आपको एडवोकेट से, आपको वो जाके इसको फिर से देखते हैं और उसको ऑनलाइन फिर से फाइल करेंगे। मान लीजिए एप्लीकेशन एक्सेप्टेंस हो जाता है, आपको इसके बाद दो दिन से तीन दिन लगना है टाइम। यदि आप ऑनलाइन फाइल किए हैं तो दो दिन एटलीस्ट वेट कीजिए, एप्लीकेशन आपके एक्सेप्ट हुआ, जाइए हार्ड कॉपी सर्व कीजिए, ठीक है। हार्ड कॉपी जाएगा उसको, जो आप स्कैन किए थे वो कॉपी जाएगा, साथ ही साथ दो मेन पिटिशन होता है उसका, दो टोटल तीन फाइल होते हैं इसमें। ये जाके जमा हुआ सेम डे, उसी समय क्या हुआ, एक पर्ची मिलती है आपको और टोकन नंबर जनरेट हो जाता है। तो इस काम में दो से तीन दिन लगेगा। अब आइए फाइल कर दिए, हार्ड कॉपी पहुंचा दिए, तो उसके बाद जो प्रोसीडिंग होती है स्क्रूटनी मोड में जाता है, वो उसका स्क्रूटनाइज किया जाता है। उस स्क्रूटनी मोड में क्या होता है, यदि कुछ भी गलती आप करेंगे तो उसमें डिफेक्ट आना तय है। मान लीजिए किसी भी वजह से, चाहे वह लापरवाही से फाइलिंग हो या कुछ गलती हुई हो या कुछ स्कैन करने में या कोई पेज जो है नंबरिंग में कुछ भी एरर आएगा तो डिफेक्ट आ जाएगा। और ये ऐसा नहीं है कि बहुत ब्रिलियंट है कोई तो नहीं आएगा, ये एक ह्यूमन एरर है जो होता है, ठीक है। मान लीजिए डिफेक्ट आएगा या नहीं आया, यदि डिफेक्ट नहीं आएगा तो डिफेक्ट फ्री लिखा जाएगा, ठीक है। डिफेक्ट आ गया तो उसको रिमूव करना होगा, आपके एडवोकेट साहब को मैसेज आएगा, वो देखेंगे डिफेक्ट में आ गया ये मेरा केस, और जाके पता करेंगे क्या क्या डिफेक्ट आया। यदि मैसेज आता तो मैसेज में लिखा हुआ आता है, या ऑनलाइन चेक कर ले डिफेक्ट क्या क्या आता है। सेम डिफेक्ट को नेक्स्ट डे यदि रिमूव कर देंगे तो हो सकता है एक से दो दिन का यहाँ टाइम लगेगा। यदि उनको पास, उनके पास ब्रीफ ज़्यादा है या किसी भी वजह से वह भूल जाते हैं या उनका जूनियर का नज़र नहीं पड़ता है और वो डिफेक्ट मोड में ही पड़ा रहता है, इसलिए मैंने लिखा डिपेंड्स ऑन एडवोकेट। डिफेक्ट कितने दिन में रिमूव होगा वो आपके एडवोकेट की कैपेसिटी पे, एडवोकेट्स के अलर्टनेस पे डिपेंड करता है कि वो रिमूव होता है। कभी कभी क्या होता है, चार सप्ताह दिया पड़ा रह गया तो वो लवाजमा में चला जाता है मैटर, ठीक है, लवाजमा में फिर आएगा वहाँ से। तो जो डिले होता है वो यहीं पर होता है डिफेक्ट को रिमूव करने में।
यहीं पे गलती होती है जिस वजह से फाइल और भी ज़्यादा जो है जमा हो जाता है और टाइम काफ़ी लग जाता है। और मान लीजिए डिफेक्ट को आपके एडवोकेट साहब रिमूव कर दिए तो उसका दो दिन में क्या आएगा लिखा हो, एक से दो दिन लग जाता है, दो दिन में लिखा आएगा डिफेक्ट फ्री, ऑनलाइन भी दिख जाता है। डिफेक्ट फ्री हुआ तो यहाँ मान के चलिए कि आपके साथ जो है अटेंटिव एडवोकेट हैं और सारा चीज़ कोई दिक्कत नहीं आई है, किस्मत भी साथ दिया, दो से तीन दिन आप यहाँ रख लीजिए, ठीक है। अब आइए allocation of case number, defect free हुआ लिख के, उसके बाद आठ दिन के बाद यहाँ जो आप दिए थे एप्लीकेशन, ठीक है, और डिफेक्ट को रिमूव कर दिए हैं, उसके अमूमन सात से आठ वर्किंग डे लग जाता है allocation of case number, case number आपका इशू होगा, ठीक है। तो ये जो डिफेक्ट वाला जो पोर्शन है, ये डिफेक्ट वाला पोर्शन डिपेंड करता है कितना दिन भरता नहीं हटेगा तो वो इंक्लूड होता जाएगा। यहां से यहां तक आने में आठ दिन लगना है, ये एक्स्ट्रा एड ऑन कर लीजिएगा जितना दिन लगेगा। आठ दिन के बाद आपका केस नंबर जनरेट हो जाता है। फिर उसके बाद क्या होता है, allocation of court, court allot होगा, साथ ही साथ केस नंबर आपका सीरियल नंबर मिलेगा कि आपका केस कोर्ट नंबर ये है। जैसे ऑनरेबल जजेस के नाम से भी कोर्ट होता है और नंबर भी दिया रहता है कि इतना नंबर इतना नंबर, जो भी नंबर मिला हो उसका आपका सीरियल नंबर मिलेगा। अब समझिए कि इतना तक आने आते कितना टाइम लग गया आपको, मोटा मोटी जो है ये आपको बीस से पच्चीस दिन लगना है कोर्ट अलॉट होने में। यदि कोई बोलते हैं पाँच दिन लगा देते हैं तो वह झूठ बोल रहे हैं, या नहीं तो आप उसको कंपेल कर रहे हैं। यदि वो आपसे सच बोलेंगे तो आप फाइल ही नहीं देंगे। ये जो भी रीजन रहा, कई सारे रीजन्स हैं। अब मान लीजिए सीरियल नंबर आपको मिलता है तेरह सौ, ग्यारह सौ, बारह सौ, कुछ भी, अब कोर्ट है ए बी सी डी ऐसा जो भी हो। मान लीजिए ये कोर्ट में है, ये कोर्ट जो है दूसरा मैटर भी सुनते हैं, बेल भी उनको सुनना, आफ्टरनून के बाद बेल सुनते हैं, तो कितना देख लेंगे बेल, ये बहुत होगा बीस पच्चीस तीस चालीस। और ये जो कोर्ट है बी नंबर कोर्ट, ये दिन भर सिर्फ बेल पे ही बहस करते हैं, ये सुनते हैं, तो हो सकता है ये सौ से ऊपर डिस्पोजल इनका हो। तो अब बताइए यहाँ पे आज जा रहा है तीस से चालीस, यहाँ पे जा रहा है सौ सवा सौ, तो अब डिपेंड करता है आपका कौन से कोर्ट में गिरा है। जिस कोर्ट में आके लाय करेगा तो उस कोर्ट की स्पीड पे भी ये वेरी करता है। साथ ही साथ कभी-कभी क्या होता है, केस वाइज भी लिस्टिंग हो जाता है, तो रिसफलिंग भी होता है। और सबसे बड़ा चीज जो होता है वह होता है अर्जेंट मैटर का लिस्ट, ये मेंशनिंग करना। यदि मान लीजिए आपका सीरियल नंबर है तेरह सौ पे और कोई पंद्रह सौ का जो अब जो बंदा है जिसका बेल फाइल हुआ, उसके घर में शादी है, एग्जाम है या कोई देहांत हो गया है, यदि अर्जेंट हेडिंग हुआ तो उसका अर्जेंट तो मोरालिटी भी बोलता है कि उसको मेंशनिंग करना चाहिए, उसके फाइल को ऊपर आना चाहिए, तो वो सीधा कहीं भी रहेगा, वो उठ के जो है अर्जेंट हेडिंग में यदि ऑनरेबल जज साहब को लगता है कि इसका जेन्युइन रीजन है, वो फाइल ऊपर होगा, उसका जो है मेंशनिंग होने के बाद उसका हेयरिंग जल्दी हो जाएगा। इसलिए यदि किसी को आप देखते हैं कि एक सवा महीना में भी करवा लेता है, तो ऐसा नहीं उसके पास कोई जादू है, जादू वादू कुछ नहीं है, उसको अर्जेंट हेडिंग पे मेंशनिंग करा के अर्जेंटली उसको हेयर करा के उसको डिस्पोज कर दिया जाता है। तो इन सभी बातों को समझिए और औरों को भी समझाइए। जितना परेशान होंगे आप, केस उतना ही खराब होता है, बिल का डिस्पोजल उतना ही आपको अफेक्ट करेगा और आपके रिवर्स जाएगा। तो इसको समझ के आप और लोगों से, जो कि कम पढ़े लिखे हैं, जो कि आम भीड़ से आते हैं, उनको भी समझाएं, ताकि यहाँ पे जो हाई कोर्ट का जो डिस्पोजल है वो भी मूवमेंट हो और एडवोकेट्स को भी आसानी हो और आपको भी रिलीफ मिले। यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो कृपया करके मेरे इस मुहिम में शामिल हों और औरों के साथ शेयर करें। जय हिंद।